एनडीए की बैठक फिर से सरकार बनाने के लिए है, तो दूसरी तरफ विपक्षी गठबंधन जो है India alliance की भी बैठक है। हमारे साथ बात करने के लिए JDU के वरिष्ठ नेता हैं केसी त्यागी जी। त्यागी जी, एनडीए के साथ JDU है या फिर नीतीश कुमार तेजस्वी यादव के साथ आ रहे हैं, फिर चीज़ें बदल जाएंगी?
मैं इस अफवाह को, इस कंसेप्ट को सिरे से खारिज करता हूं। हमने एनडीए के साथ रह कर के मोदी जी के नेतृत्व में चुनाव लड़ा है और हम दृढ़ता के साथ एनडीए के साथ खड़े हैं। आज वो पत्र भी नीतीश कुमार जी सौंपेंगे जिसमें इंडी गठ इंडी गठबंधन के बजाय एनडीए गठबंधन को हम समर्थन देंगे और नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में तीसरी बार सरकार बनेगी। इसलिए सब अफवाहें खारिज की जाती।
त्यागी जी, 2014 और 19 के मुकाबले इस बार बीजेपी को अपने बल पर बहुमत नहीं है, JDU टीडीपी जैसे दल किंग मेकर की भूमिका में है, तो आप लोग क्या सरकार में शामिल होंगे, कोई पर्टिकुलर मिनिस्ट्री की मांग करेंगे?
अब पहले भी एनडीए पहले भी एनडीए गठबंधन का हिस्सा हम रहे, जॉर्ज साहब, नीतीश कुमार, शरद यादव, रामविलास पासवान वगैरह वगैरह। और निमंत्रण होगा तो हम मंत्रिमंडल में शामिल होंगे। कोई मांग हमारी नहीं है। हमारी इच्छा ज़रूर है कि जो हमारा कमिटमेंट है बिहार की जनता के साथ, बिहार को जब तक विशेषकर राज्य का दर्जा नहीं मिलता है तब तक वहाँ की गरीबी और बेरोजगारी दूर नहीं होगी। मोदी जी के तीसरे कार्यकाल में ये सपना पूरा हो, ये हमारी इच्छा जरूर है।
तो बिहार को पूर्ण बिहार को जो है विशेष जो पैकेज की मांग भी की जाती थी, स्पेशल स्टेटस की मांग की जाती थी, तो वो मांग रखेंगे आप कंडीशनल?
नहीं, वो कंडीशन कोई नहीं है। ये बिहार जिसने इतना अच्छा मैंडेट दिया है, पिछली बार उनतालीस, इस बार तीस, जब सब जगह सीटें घटी हैं, बिहार पे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा है। तो बिहार की जनता की मांग है और JDU इस मांग के साथ खड़ा है कि बिहार के विकास के लिए विशेष राज्य का दर्जा होना चाहिए।
त्यागी जी, आज विपक्षी गठबंधन की बैठक है, वो भी सरकार बनाने की संभावनाएं तलाश रहे हैं। कल जिस तरह से राहुल गांधी ने कहा कि ये नैतिक और राजनीतिक हार है बीजेपी की और उनको अब सरकार बनाने का दावा पेश नहीं करना चाहिए।
बीजेपी का संख्या नंबर कम हो सकता है, एनडीए का संख्या नंबर 272 के मैजिक नंबर को पार कर रहा है।
तो लेकिन शरद पवार और तमाम लोग अलग अलग दलों से संपर्क करने की कोशिश कर रहे हैं, नीतीश कुमार से भी संपर्क करने की कोशिश है,
नहीं, वो बहुत देर हो गई है। जब इंडी गठबंधन से हम बाहर आए थे, वो सारे कारण आज भी मौजूद हैं जिसकी वजह से हम बाहर आए थे।
तो आप मजबूती से एनडीए के साथ हैं।
हाँ, पूरी मजबूती के साथ एनडीए गठबंधन के साथ हैं और तीसरी बार मोदी जी प्रधानमंत्री बने, उसके लिए नीतीश कुमार जी दिल्ली में।
बहुत धन्यवाद। तो JDU ने बिल्कुल साफ कर दिया है कि वो एनडीए का पार्टनर है, अभी है और आगे भी रहेगा। Brahma Prakash Dubey, India Daily Live.